कोरोना और लॉकडाउन में सहकारिता विभाग की ओर से ग्राम सेवा सहकारी समितियों और क्रय विक्रय सहकारी समितियों को गौण मंडी का दर्जा दिया गया है। इस पहल से प्रदेश के पंद्रह हजार किसानों को लाभ हुआ है। इससे किसानों का कोरोना संक्रमण के साथ समय का भी बचाव हुआ है। पहले जहां किसान 20-25 किलोमीटर दूर मंडी में उपज बेचने आता था, लेकिन इस व्यवस्था से ये दूरी घटकर 2 से 5 किलोमीटर रह गई। लॉकडाउन में ट्रैक्टर सहित दूसरे वाहनों की किल्लत भी थी और ऐसे में सैंपल के आधार पर ही बोली लगाई जाती थी और स्थानीय स्तर पर ही प्रतिस्पर्धात्मक मूल्य में उपज बिकने से किसान की वित्तीय जरूरतें भी पूरी हुई। अधिक किसानों के मंडी में जाने पर सोशल डिस्टेंसिंग में भी समस्या रहती है। गौण मंडियां बनने से इसका लाभ हुआ। गौरतलब है कि शिथिलता देकर 604 ग्राम सेवा सहकारी समितियों को गौण मंडी घोषित किया गया था। इन गौण मंडियों में 427 गौण मंडियों ने सुचारू रूप से कार्य कर महामारी के दौर में किसानों को खेत के पास ही उपज बेचने की सुविधा प्रदान की गई है।